नमस्कार दोस्तों, मैं श्रवण बिश्नोई RIM Classes पर आप सभी का तहे दिल से स्वागत करता हूं। जैसा अपना alphabet test चल रहा था जिसमें अपन पढ़ रहे थे, पहले अपन ने पहले टाइप्स में पढ़ा था वर्णमाला पर आधारित क्वेश्चन, और अब दूसरा टाइप है जिसमें अपन पढ़ेंगे अर्धांशों पर आधारित क्वेश्चन। बिना टाइम वेस्ट की स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन क्या कहता है उसी के आधार पर अपन पूरा समझेंगे विस्तार से। यदि अंग्रेजी वर्णमाला के प्रथम अर्धांश को विपरीत क्रम में लिखा जाए तो आपके दाईं ओर से पंद्रहवां अक्षर कौन सा होगा। सबसे पहले देखो ये अर्धांश कितने होते हैं अल्फाबेट्स में, जैसे ए से लेकर जेड तक टोटल वर्ड कितने होते हैं, बोला कि सर छब्बीस वर्ड होते हैं, जिसमें प्रथम अर्धांश मतलब पहला आधा भाग। प्रथम अर्धांश किसे कहते हैं? प्रथम अर्धांश कहते हैं ए से लेकर के एम तक की जो भी अल्फाबेट्स होती हैं वो ए बी सी डी का प्रथम अर्धांश कहलाएगा अल्फाबेट्स में। इसी तरह अपन बात करें द्वितीय अर्धांश की, किसकी बात करें? द्वितीय अर्धांश की। द्वितीय अर्धांश किसे कहते हैं? जो एन से लेकर के और जेड तक की जो अल्फाबेट है, चौदह से लेकर के छब्बीस नंबर तक के अल्फाबेट्स हैं, इस अल्फाबेट्स को द्वितीय अर्धांश के नाम से भी जाना जाता है। इसका एक नाम है पूर्वार्ध, पूर्वार्ध भी कहते हैं इसको, उत्तरार्ध भी कहते हैं। पूर्वार्ध का मतलब पहले वाला, उत्तरार्ध का मतलब बाद वाला। लेकिन अब यहाँ पे क्वेश्चन की बात करें, इस क्वेश्चन को अपन बेसिक से भी समझेंगे और बिल्कुल ट्रिक से ट्रिक से भी समझने वाले हैं कि अंग्रेजी वर्णमाला के प्रथम अर्धांश को विपरीत क्रम में लिख दे। प्रथम अर्धांश को विपरीत क्रम में लिख दे मतलब कि एम से लेकर क्या लिख दे, ए तक। लेकिन जो आगे की जो अल्फाबेट्स है वो बिल्कुल एन ओ पी इस तरह चलती चलती बिल्कुल जेड तक सेम रहेगी। तब आपको कहता है कि आपके दाहिनी ओर से, ये पहले अपन बेसिक से समझते हैं दोस्तों, उसके बाद बिल्कुल इसको ट्रिक से समझेंगे। अब देखो ये वाला भाग होता है, ये वाला इस अल्फाबेट का बायां पक्ष है, मतलब कि बायां भाग है, और इस तरफ वाला जो अपना दायां होता है वही इसके क्या होगा, दाहिना पक्ष। तो ये वाला भाग कौन सा है, दायां पक्ष या फिर दाहिना भाग है। अब इस क्वेश्चन के अंतर्गत आपको क्या कहा है कि दाईं ओर से मतलब राइट साइड से क्वेश्चन में बात कर रहा है, तो राइट साइड से पंद्रहवां, तो यहां से लेकर के यहां तक कितने हो गए, तेरह हो गए, फिर ए हो गया चौदह, और बी कितने नंबर पे हो गया, पंद्रह नंबर पे। बी कितने नंबर पे, पंद्रह नंबर पे। तो इसका आंसर दाईं तरफ से पंद्रह पे क्या आ जाएगा, बी आ जाएगा, और ये आपका क्या हुआ, आंसर हुआ गाइस।
अब बात करते हैं कि सर इसी क्वेश्चन को ट्रिक से करें तब अपन किस तरह कर सकते हैं। मैंने कहा ठीक है, ट्रिक से भी करने का अपन प्रयास कर लेते हैं, लेकिन ये तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, आगे अपन देखेंगे तो इसमें ट्रिक्स यूज करना भी सीख लेंगे। तो यहाँ पे आपका क्या आया था, बी आया था, लेकिन ये राइट साइड से पंद्रह का बोला कि नहीं बोला। जब राइट साइड से पंद्रह बोले तो सबसे पहले उल्टे को क्या करो, सीधा, तो सत्ताईस में से पंद्रह गया, कितने बच्चे सर, सीधा किया तो बारह। लेकिन सर अब भी सीधा कहाँ हुआ है, ये जो बारह है ये तो प्रथम अर्धांश के लिए विपरीत है, तो आपको प्रथम अर्धांश के लिए क्या करना, चौदह में से बारह घटाए, कितना बचा दो, और सीधी तरफ से दो नंबर पे क्या होता है, बी। तो इसमें भी ट्रिक आप यूज कर सकते हो। ऐसा कोई भी क्वेश्चन आए प्रथम अर्धांश में तो हमेशा सीधा करने के बाद आपको चौदह में से ही घटाना पड़ेगा और इस ट्रिक से आपको अल्फाबेट्स लिखने की कभी नीड नहीं होगी। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर आठ की नौ की तरफ। क्वेश्चन नंबर नौ क्या कहना चाहता है गाइस कि यदि अंग्रेजी वर्णमाला के प्रथम अर्धांश को विपरीत क्रम में लिख दिया जाए तो बाएं से अठारहवें अक्षर के बाएं नौवां अक्षर कौन सा होने वाला है। तो जल्दी से जल्दी देख लीजिए क्वेश्चन नंबर नौ का सॉल्यूशन। बाय ट्रिक करने का प्रयास करें, बिल्कुल बेसिक नहीं, क्योंकि ट्रिक से ही करना है। बेसिक से समझा दिया है एक बार आपको और भी समझा दूंगा कि प्रथम अर्धांश में शुरुआत कहाँ से हुई है, लेफ्ट से, और जा कहाँ रहा है, लेफ्ट की तरफ। लेफ्ट से कौन सा है, अठारह है, और लेफ्ट से कौन सा है, नौवां है। जब भी लेफ्ट लेफ्ट की बात होती है तो फर्स्ट टाइप में अपन ने सीखा था कि आपस में क्या हो जाएंगे, घट जाएंगे, और अठारह में से नौ गई, कितने बचे, नौ। लेकिन जो भी ये नौ बचा है वो लेफ्ट साइड से है सर, लेकिन फिर भी ये तो नौ उल्टा है। मैंने कहा कैसे, क्योंकि प्रथम अर्धांश उल्टा मतलब एम से लेकर के ए तक लिखा है, आगे एन से लेकर के जेड तक, और इस तरफ से नौ गिने तो हमें तो पता नहीं है। अगर ए से स्टार्ट होता तब हम कह देते कि सर नौवें नंबर पर आई आता है, लेकिन एम से स्टार्ट हुआ। मैंने कहा कोई ना गाइज, जब प्रथम अर्धांश विपरीत में लिखे उसको उल्टे को सीधा करना है तो चौदह में से जो भी आया घटा दो, चौदह में से नौ घटाया कितने बचे, पाँच, और पांच नंबर सीधी तरफ से पांच नंबर पे क्या आता है, ई आता है, तो E is the perfect answer. अब इसी क्वेश्चन को मैं आपके सामने बेसिक तरीके से बताता हूं। देख लीजिए A B C D E, थोड़ा इधर इस तरफ लिख देते हैं, A B C D E F G H I J J K L M.
जगह यहां से ए से स्टार्ट किया और इस तरफ कहां तक लिखना है, एम तक। तो B C D E F G H I J K L और एम, यहाँ तक लिख दिया। और इसके आगे आगे आप एन से लेकर जेड तक चलने वाले हो। आपको सिर्फ जब इतना ही करना है कि यहाँ तक आप पहुँच चुके हो और बिल्कुल बेसिक तरीके से करना चाहते हो, लेफ्ट साइड से नौवां, तो लेफ्ट साइड से इस तरफ से नौवें नंबर पर एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौवें नंबर पे क्या दिखा, ई दिखा। ई वैसे भी अपना आंसर क्या आ रहा है, ई ही आ रहा है। तो मैं कहता हूं गाइज इतना ए बी सी डी लिखने का प्रयास क्यों करें जब अपन किसी क्वेश्चन को डायरेक्ट करके विद इन वन सेकेंड में आंसर निकाल सकते हैं। तो इतना बिल्कुल इतना करने की नीड कहाँ है, नहीं होनी चाहिए ना। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है गाइज, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कहता है कि द्वितीय अर्धांश को बदल दिया जाए। पहले प्रथम अर्धांश की बात हो रही थी ना, लेकिन अब द्वितीय अर्धांश की बात हो रही है, तो होने दो, कोई दिक्कत नहीं, द्वितीय पूछे चाहे प्रथम पूछे, हम तो बिल्कुल बेसिक से लेकर डायरेक्ट ट्रिक तक सीखने वाले हैं। यदि अंग्रेजी वर्णमाला के द्वितीय अर्धांश के अक्षरों को विपरीत क्रम में लिख दिया जाए तो बाएं से तेरहवां अक्षर के दाहिनी ओर सातवां अक्षर कौन सा होगा। अब देखो, पहली बात तो यहाँ पे ध्यान दो, शुरुआत कहाँ से हुई, बाएं से, और गया किस तरफ है, दाहिनी तरफ। जब शुरुआत लेफ्ट से तेरह नंबर से हुई है और राइट साइड में सात नंबर पे जाता है, तो मैंने कहा गाइस प्रथम जो टाइप पढ़ा था उसमें देखा था कि लेफ्ट से शुरुआत हो राइट पे खत्म हो, तो लेफ्ट राइट आपस में क्या होते हैं, जुड़ जाते हैं, और तेरह और सात बीस हुए, लेकिन बीस नंबर कहाँ से, लेफ्ट तरफ से। बोला सर सीधा सीधा तो हमें याद है कि लेफ्ट तरफ से बीसवां अक्षर है जो अल्फाबेट है वो टी होता है, लेकिन सर यहाँ द्वितीय अर्धांश को विपरीत में लिख दिया है। तो मैंने कहा पहले अपन बेसिक तरीके से करने का प्रयास करते हैं, फिर अपन इसी क्वेश्चन को डायरेक्ट करने का प्रयास करने वाले हैं। बोला ठीक है सर। अब देखो गाइस, ये क्वेश्चन है बेसिक तरीके से। पहले तो आपको बोला ए से लेकर एम तक में तो नो चेंज, कुछ दिक्कत नहीं है, प्रथम अर्धांश लिख दिया। लेकिन जो दूसरा अर्धांश है एन से जेड तक, उसको आपको जेड से एन की तरफ लिखना है। मतलब कि क्या कर दिया अपन ने, द्वितीय अर्धांश को विपरीत क्रम में लिख दिया। तो बोला सर ठीक है, हमें तो कोई दिक्कत नहीं है, विपरीत में लिख दिया तो लिख दिया। अब बात करते हैं, क्या कहना चाहता है कि बाएं से शुरुआत हुआ है, बाएं से कौन सा चाहिए, बीसवें नंबर का चाहिए। अब यहां तक, अब देखो बेसिक से कर रहे हैं बिल्कुल, यहां तक कितने हो गए सर, बोला तेरह अल्फाबेट हो गए। कितने हो गए, तेरह हो गए। चौदह क्या हो गया, जेड हो गया, पंद्रह वाई, सोलह एक्स, डब्ल्यू, we, you और टी। तो चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस, और बीसवें नंबर पे क्या आया, टी आया। तो T is the perfect answer. बोला सर इसी क्वेश्चन को ट्रिक से कैसे करें, किससे घटाएं। आपने अभी पहले वाले में तो बताया था कि चौदह में से घटा दो, डायरेक्ट कर लोगे, अब क्या करें। मैंने कहा अब भी देख लेते हैं ट्रिक इसी की भी। अब देखो जब भी अपना द्वितीय अर्धांश का क्वेश्चन हो, किसका क्वेश्चन हो, सेकंड वाले अर्धांश का क्वेश्चन हो, आपको जो भी आए यहाँ पे उसको चालीस में से घटाना है। किस में से घटाना है? चालीस में से घटाना है। बोला सर अभी इस बार क्या हुआ? मैंने कहा इस बार बीस से आया है ना, बीस से आया। बोला सर बीस आया तो चालीस में से कितना घटाऊं? बीस घटा दूं, कितना बचा? बीस बचा। और बीस सीधी तरफ से कौन सा हो गया? बोला सर सीधी तरफ से बीस तो टी होता है। अब आपको पूछना चाहिए ना कि सर ये चालीस में से क्यों घटाया, इस बार चौदह में से क्यों नहीं घटाया? तो देखो दोस्तों, ये जेड कितने number पे है? छब्बीस number पे है, और एन कितने number पे है? चौदह number पे है, और इन दोनों का टोटल कितना होता है? चालीस होता है। इसलिए अपन किस में से घटा सकते हैं? चालीस में से घटाना है। अब देखो एक मैं आप बात और एक कंसेप्ट क्लियर करना चाहता हूं। जब आपका क्वेश्चन लेफ्ट साइड से शुरू ना होकर राइट साइड से शुरू हो जाए, मतलब दाहिनी ओर से शुरू हो जाए, तब आपको चालीस में से कब सीधा नहीं घटाना है, तब राइट वाले को पहले क्या करना है? सीधा करना है। और सीधा करने के लिए जो भी आए उसको किस में से? सत्ताईस में से घटाना है, और उसके बाद आपको चालीस में से जो भी आए वो आपको घटा देना है, आपका आंसर आ जाएगा। इस बात को बिल्कुल ध्यान में ही रखना है। देख लेते हैं आगे क्वेश्चन दिया है तो, वरना एक ऐसा क्वेश्चन भी अपन अभी लेने वाले हैं। क्वेश्चन number नेक्स्ट क्वेश्चन जो भी है, अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहना चाहता है आपके सामने। अंग्रेजी वर्णमाला के द्वितीय अर्धांश को विपरीत क्रम में लिख दिया जाए तो बाईं ओर से आठवें अक्षर के दाईं ओर तेरहवां अक्षर कौन सा होने वाला है? लेफ्ट साइड से कौन सा है आठवां, और उसके दाईं साइड राइट साइड कौन सा है? तेरहवां है। तो लेफ्ट से आठ और राइट साइड से तेरह, जब लेफ्ट राइट होते हैं तो जुड़ जाते हैं। बोला कितने हुए? इक्कीस हुए। लेकिन जो इक्कीस हुआ किस तरफ से? लेफ्ट तरफ से। तो कोई दिक्कत नहीं है सर, सीधा करने के लिए आपने ट्रिक बताई थी कि ऐसा जब भी द्वितीय अर्धांश में हो चालीस में से कितने घटा दो? इक्कीस, कितना बचा? उन्नीस। और जो भी ये उन्नीस आया किस तरफ से? लेफ्ट तरफ से, और लेफ्ट तरफ से उन्नीस में क्या होता है? एस। तो एस इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। अब बेसिक से बार बार करने की तो नीड नहीं होनी चाहिए ना। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या करना चाहता है। क्वेश्चन क्या कहना चाहता है? अंग्रेजी वर्णमाला के पूर्वार्ध व उत्तरार्ध दोनों को ही विपरीत क्रम में लिख दिया जाए तो दाईं ओर से तेईसवें अक्षर के दाईं ओर सातवां अक्षर कौन सा होगा? तो पूर्वार्ध और उत्तरार्ध को देख ले, घबराना नहीं है। पूर्वार्ध का मतलब क्या हुआ? प्रथम अर्धांश। क्या हुआ? प्रथम अर्धांश। और उत्तरार्ध का मतलब क्या हुआ? द्वितीय अर्धांश। उत्तरार्ध का मतलब क्या हुआ? द्वितीय। तो ये मत सोचना कि सर ये पूर्वार्ध और उत्तरार्ध क्या हुआ। पूर्वार्ध का मतलब पहले वाला, उत्तरार्ध का मतलब बाद वाला। ठीक है, दोनों अर्धांशों को विपरीत में लिखना है। ऐसे क्वेश्चन तो डायरेक्ट बेसिक से भी हो जाते हैं।
कि एम से लेकर इसको ए तक, लेकिन आगे जेड से लेकर एन तक लिखना है, तो दोनों को विपरीत लिख दिया। क्या बोलता है कि राइट साइड से तेईसवें अक्षर के राइट साइड सातवां, जब बात राइट की हो गई और राइट की हो गई तो आपस में क्या होंगे, घटेंगे, और तेईस में से सात गए, कितने बचे, सोलह बचे। कितने बचे, सोलह। लेकिन क्वेश्चन में शुरुआत राइट से हुई है तो सोलह भी राइट साइड से ही निकालना है। बोला ठीक है सर। अब देखो राइट साइड से यहाँ तक कितने हुए, तेरह हुए सर। ए कितना हुआ चौदह, बी कितना हुआ पंद्रह और सी कितना हुआ सोलह। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, C is the perfect answer. अब अपन एक क्वेश्चन देखते हैं। मैंने कहा था ना आपको कि द्वितीय अर्धांश वाला अगर राइट साइड से शुरू हो जाए, ऐसे क्वेश्चन को कैसे करना है, उस क्वेश्चन को भी अपन एक बार देख लेते हैं। जैसे आपका द्वितीय अर्धांश बोल दे, द्वितीय अर्धांश को क्या बोल दे, विपरीत क्रम में बोल दे। द्वितीय अर्धांश को क्या बोल दे, विपरीत क्रम में बोल दे। कि द्वितीय अर्धांश को विपरीत कर दिया जाए तो अंग्रेजी वर्णमाला में राइट साइड से अठारहवें अक्षर के राइट साइड में बारहवां अक्षर कौन सा होगा, कौन सा होगा। देखो क्वेश्चन बिल्कुल सिंपल है। मेरा एक कंसेप्ट सिखाने के लिए क्वेश्चन लेने का उद्देश्य है। कंसेप्ट क्या है देख लीजिए। क्वेश्चन की शुरुआत वही है कि आपका द्वितीय अर्धांश को तो मतलब पहले वाला तो ए से लेकर एम तक बिल्कुल डिटो है, लेकिन आगे वाला जेड से लेकर कहाँ तक लिखे गया है, ए, क्योंकि द्वितीय अर्धांश को क्या कर दिया है, उल्टा कर दिया। यही वाला है द्वितीय अर्धांश, बोला सर बिल्कुल यही है। अब इस क्वेश्चन में आपको राइट साइड से राइट साइड जाना है, तो शुरुआत कहाँ से हुई है, राइट साइड से, और कौन से number पे अठारहवें, जाना किस तरफ है राइट साइड, कौन से number पर बारहवां। राइट से राइट होता है दोस्तों तो आपस में क्या हो जाते हैं, घट जाते हैं, और अठारह में से बारह गए, कितने बचे, छह, लेकिन जो भी ये छह आया वो तो राइट साइड से। बोला सर पहले आपने कहा था कि जो भी ये आए चालीस में से घटा देना है, तो मैंने कहा ये अगर चालीस में से छह घटाएं तो आपके सामने कितने बचेंगे, चौंतीस। क्या चौंतीस अल्फाबेट्स होते हैं? नहीं। ये गलती नहीं करने के लिए ही तो मैं आपका ये कंसेप्ट क्लियर करना चाहता हूं। जब भी दोस्तों क्वेश्चन की शुरुआत राइट से हो तो राइट से हो तो जो भी ये आया है ये क्या आया, ऑलरेडी उल्टा आया, राइट साइड से आया है, तो उल्टे को पहले क्या करना पड़ेगा, सीधा करना पड़ेगा। उल्टे को पहले उल्टे को पहले क्या करना है आपको, सीधा। और सीधा करने के लिए अल्फाबेट्स को सीधा, सत्ताईस में से छह गए, कितने बचे आपके पास, इक्कीस बचे। कितने बचे, इक्कीस बचे। जो भी ये इक्कीस आया है, अब इस इक्कीस को चालीस में से घटाना है, तो चालीस में से इक्कीस को सीधे वाला क्रम घटा दिया, आपके पास क्या बचा, उन्नीस बचा। और इस तरफ से सीधी तरफ से उन्नीसवां क्या होता है, बोला सर एस होता है। ये तो हमें अच्छे से याद है। तो इस क्वेश्चन का आंसर आपका क्या आ गया, एस आ गया। तो उम्मीद करता हूं ये भी अच्छे से समझ में आ गया होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट अब देखो बहुत ही अच्छा कंसेप्ट होने वाला है आपका क्लियर। क्या है? मध्य का अक्षर ज्ञात करना, टाइप नंबर तीन। देखो जब भी मध्य का अक्षर ज्ञात करना होता है सबसे पहले अपन इसी क्वेश्चन को बेसिक तरीके से सीखेंगे, उसके बाद इसी क्वेश्चन को direct with in one second में कैसे ज्ञात करना होता है। अंग्रेजी वर्णमाला में बाएं से पांचवें अक्षर तथा दाएं से आठवें अक्षर के बीच कौन सा होगा। सबसे पहले बेसिक तरीका, बेसिक तरीके से सीखने का प्रयास करते हैं और उसके बाद इसी क्वेश्चन को अपन डायरेक्ट करने का प्रयास करेंगे। देखो बेसिक से बोला तो बाएं से पांचवा क्या होता है, लेफ्ट साइड से पांचवा बोला सर ई होता है। दाएं से आठवां क्या होता है इस तरफ से, तो बोला इस तरफ से एस होता है। कैसे याद किया वो भी आपको मैंने पहले बता दिखा हूं कि आई स्कूल या हनी सिंह, तो एच के साथ एस आता है, तो इसलिए इस तरफ से एस। अब इनके मध्य बोला तो इसके बीच वाली ए बी सी डी लिखो आप, मध्य वाला बेसिक तरीके से इसी प्रकार E F G H I J K L M N O P Q और आर, ये लिख दिया। अब देख लो आप मध्य वाला निकालना है ना आपको, तो सीधा सीधा काउंट करते जाओ और कोई ऑप्शन नहीं है बीच में गिनने के लिए। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह, तेरह का मतलब छः इस तरफ, तो तीन और तीन छः और तीन और तीन छः, तो मध्य में आपको कौन सा दिखा, एल दिखा। ये तो बिल्कुल बेसिक तरीके से आपका एल आंसर आ चुका है। लेकिन दोस्तों इतनी सब मेहनत आप सभी को नहीं करनी है, क्योंकि आप सभी को डायरेक्ट निकालने का प्रयास करना है। जब भी ऐसा क्वेश्चन आ जाए तो या तो आप दोनों को लेफ्ट लेफ्ट करके दो का भाग दे दो, या फिर दोनों को राइट राइट करके दो का क्या दे दो, भाग दे दो, आपका आंसर आ जाएगा। बोला ठीक है, ये वाला क्वेश्चन है लेफ्ट से है तो लेफ्ट से पांचवा, ये राइट से, तो राइट वाले को भी क्या करना है, लेफ्ट करना है, और किस में से घटाना पड़ेगा, बोला सत्ताईस में से आठ गए कितने बचे आपके पास में, सत्ताईस में से सात गए बीस और एक उन्नीस, तो लेफ्ट साइड से पांचवा प्लस ये जो भी आया है इसको लेफ्ट करना है, तो सत्ताईस में से आठ गए कितने हुए उन्नीस, तो लेफ्ट साइड से उन्नीस हो गया बट्टा, तो दोनों लेफ्ट लेफ्ट हो गए, उन्नीस और पंद्रह कितने हुए चौबीस, और चौबीस में दो का भाग दिया बारह, और सीधी तरफ से बारहवां क्रमांक पे कौन सा आता है, एल आता है। बोला बिल्कुल sir, L is the perfect answer. उम्मीद करता हूं आपको ये समझ में आ चुका होगा। इससे आगे का जो क्वेश्चन है अपन नेक्स्ट क्लास में पढ़ने वाले हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत।